तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं class 9 economics का चैप्टर नंबर थर्ड, जिसका नाम है poverty as a challenge. तो दोस्तों नाम से ही पता चल रहा है कि इस चैप्टर में हम इंडिया के मोस्ट डिफिकल्ट चैलेंज के बारे में बात करने वाले हैं, जिसका नाम है Poverty, यानी कि गरीबी। 1947 में जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तब से लेकर आज तक हमारे इंडिया के अंदर गरीबी देखने को मिलती है। इंडिया की पूरी पॉपुलेशन में से हर एक चौथा व्यक्ति गरीब है। अगर हम बात करें 2011-12 की रिपोर्ट की, तो उसके अनुसार इंडिया के अंदर 270 मिलियन लोग गरीबी में जीते हैं। और आपको जानकर हैरानी होगी कि पूरे वर्ल्ड के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा गरीब लोग हमारे देश के अंदर रहते हैं। और आपको ये भी मानना पड़ेगा Poverty हमारे लिए और हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Poverty की। तो Poverty की सिंपल सी डेफिनेशन होती है, that is poverty is a situation in which person does not able to fulfil their basic needs. मतलब कोई इंसान अगर अपनी बेसिक ज़रूरतों को ही पूरा नहीं कर पा रहा है तो हम कहेंगे कि वो गरीबी में जी रहा है। फॉर एग्जाम्पल, कोई व्यक्ति है जिसके पास खाने के लिए फूड नहीं है, रहने के लिए घर नहीं है, उसके पास पहनने के लिए कपड़े नहीं है, उसके पास पीने के लिए साफ पानी नहीं है, मतलब जो ये सारी बेसिक चीज़ें होती हैं उन्हें ही अफोर्ड नहीं कर पा रहा है तो उसे हम पुअर कंसिडर करेंगे। पर एग्जैक्टली हमें पता कैसे चलेगा कि कौन गरीब है और कौन गरीब नहीं है? तो इसके लिए हमारी गवर्नमेंट ने एक सिस्टम सेट करके रखा है, या फिर हम कह सकते हैं क्राइटेरिया सेट करके रखा है, that is called poverty line. Hindi में इसका मतलब होता है गरीबी रेखा। अगर हम इसकी डेफिनेशन की बात करें तो poverty line is a method to determine poverty on the basis of their income and consumption level. मतलब हम लोगों की इनकम और उनके कंजप्शन लेवल के बेसिस पर पता कर सकते हैं कि वो गरीब है या नहीं है। अब कैसे पता करेंगे? देखो, गवर्नमेंट ने क्या किया है कि एक मिनिमम लेवल सेट करके रखा है इनकम और कंजप्शन का। अगर तुम्हारी इनकम और कंजप्शन उस मिनिमम लेवल से कम है तो तुम बिलो द Poverty line में आओगे, मतलब तुम गरीब कहलाओगे। और अगर तुम्हारी इनकम और कंजप्शन लेवल इस मिनिमम लेवल से ज्यादा है तो तुम अबव द Poverty line में आओगे, मतलब तुम गरीब नहीं कहलाओगे। तो ये जो Poverty line है वो अलग-अलग कंट्रीज के लिए अलग-अलग होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम बात करें इंडिया की Poverty line की, तो रूरल एरिया में इंडिया की Poverty line है 816 रुपीस और अर्बन एरिया में इंडिया की Poverty line है 1000 रुपीस। मीन्स अगर कोई रूरल एरिया में रहता है और वो 816 रुपए से कम पैसे कमाता है तो उसे हम पुअर कंसीडर करेंगे, और वहीं अगर कोई 816 से ज़्यादा पैसे कमाता है तो उसे हम पुअर कंसीडर नहीं करेंगे। ऐसे ही अगर कोई अर्बन एरिया में रहता है और वो 1000 रुपीज से कम पैसे कमाता है तो उसे हम पुअर कंसीडर करेंगे, और जो इससे ज़्यादा कमाता है उसे हम पुअर कंसीडर नहीं करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि जो रूरल एरिया है उसमें Poverty line कम क्यों है और जो अर्बन एरिया है उसमें Poverty line ज़्यादा क्यों है? तो ऐसा इसलिए है क्योंकि रूरल एरिया में महंगाई कम होती है और अर्बन एरिया में महंगाई ज़्यादा होती है। दैट्स वाई अर्बन एरिया की जो Poverty line है वो ज़्यादा है as compare to rural area. हमारे देश के अंदर हर 5 सालों में एक सर्वे होता है Poverty को एस्टिमेट करने के लिए, और इसे कंडक्ट करती है एनएसएसओ।
यानी कि नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन। अब दोस्तों जो अमेरिका है उसमें Poverty Line का सिस्टम कुछ अलग है। अमेरिका में क्या होता है कि जिसके पास कार नहीं होती है उसे गरीब माना जाता है, मतलब वहां पर कार होना एक नेसेसिटी है। और हमारे इंडिया में कार एक लग्जरी जैसी होती है। अब हम बात करने वाले Minimum Food Requirement की, मतलब एक इंसान को कितने फूड की रिक्वायरमेंट होती है पूरे दिन के अंदर, इसे हम कैलोरीज में कैलकुलेट करते हैं। तो अगर हम बात करें रूरल एरिया की तो एक नॉर्मल इंसान को 2400 कैलोरीज चाहिए होती है पूरे दिन के अंदर। और अगर हम बात करें अर्बन एरिया की तो एक नॉर्मल इंसान को 2100 कैलोरीज चाहिए होती है पूरे दिन भर के अंदर। अब रूरल एरिया के लोगों को कैलोरीज ज़्यादा इसलिए चाहिए होती हैं क्योंकि उनको ज़्यादा काम करना पड़ता है as compare to urban area. अब दोस्तों आप इस डाटा को देखो, इससे हमें क्या पता चलता है कि 1993-94 में 45% लोग गरीब थे इंडिया के अंदर। 2004 और 5 तक 37.2% लोग गरीब बचे थे इंडिया के अंदर, और 2011-12 तक आते आते 22% लोग गरीब बचे थे इंडिया के अंदर। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि इंडिया के अंदर धीरे धीरे Poverty डिक्रीज होती जा रही है, लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा है, अभी भी और डिक्रीजमेंट होना बाकी है। Now the next topic is vulnerable group. Vulnerable group are the group of those people who has more probability of becoming poor in future. मतलब ये ऐसे लोगों का ग्रुप होता है जिनके गरीब होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं, क्योंकि उनको उतनी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पाती। हमारी कंट्री डेवलप तो हो रही है, लेकिन उस डेवलपमेंट का फ़ायदा इन लोगों को नहीं मिल पाता है। Inter-state Disparity. अब दोस्तों हमारी इंडिया के अंदर अलग-अलग स्टेट्स हैं और उनकी इकोनॉमिकल कंडीशन अलग-अलग है। हमारे देश के अंदर कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर काफ़ी ज़्यादा गरीबी देखने को मिलती है, जैसे कि बिहार और उड़ीसा। पर कुछ स्टेट्स ऐसे भी हैं जहां पर काफ़ी ज़्यादा रिडक्शन हुआ है Poverty के अंदर, जैसे कि केरला, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, पंजाब, हरियाणा। तो इन स्टेट्स में काफ़ी ज़्यादा डिडक्शन हुआ है Poverty के अंदर। पर अब सवाल ये उठता है कि इन स्टेट्स में ऐसा क्या हुआ कि वहां पर Poverty इतनी कम हो गई। जैसे कि पंजाब और हरियाणा में गरीबी इसलिए कम हो गई क्योंकि उन्होंने ग्रीन रेवोल्यूशन को अच्छे से इंप्लीमेंट किया, जिससे उनकी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ने लगी। सेकंड, केरला में गरीबी इसलिए डिक्लाइन हुई क्योंकि उन्होंने ह्यूमन रिसोर्स पर काम किया और काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट किया एजुकेशन के ऊपर। थर्ड, वेस्ट बंगाल में क्या किया कि लैंड रिफॉर्म को अच्छे से इंप्लीमेंट किया। फोर्थ, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में Poverty इसलिए रिड्यूस हुई क्योंकि वहां की गवर्नमेंट ने पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन किया फूड ग्रेन्स का। फिफ्थ, गुजरात और महाराष्ट्र में Poverty इसलिए रिड्यूस हुई क्योंकि वहां पर इकोनॉमिक एक्टिविटीज को बूस्ट किया गया, जैसे कि मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर एक्टिविटीज को। Now the next topic is global poverty scenario. अभी हमने देखा कि इंडिया की क्या कंडीशन थी Poverty को लेकर, लेकिन इस टॉपिक में हम देखेंगे पूरे वर्ल्ड की क्या कंडीशन है Poverty को लेकर। अब दोस्तों जो पूरे वर्ल्ड की Poverty है उसे मेजर करता है वर्ल्ड बैंक। तो वर्ल्ड बैंक के अकॉर्डिंग 1990 में 36% लोग गरीब थे पूरे वर्ल्ड के अंदर, और 2015 में 10% लोग गरीब थे पूरे वर्ल्ड के अंदर।
मतलब हम पूरे वर्ल्ड की बात करें तो Poverty में ड्रास्टिक चेंज आया है, मींस Poverty में अच्छा रिडक्शन हुआ है। अगर हम बात करें सब सहारन अफ्रीका की तो उसमें 2005 में 51% लोग गरीब थे और 2015 में 41% लोग गरीब बचे थे। इसका मतलब क्या है कि आखिरी 10 सालों में 10% रिडक्शन हुआ है Poverty के अंदर। ऐसे ही अगर हम बात करें लैटिन अमेरिका की तो उसमें 2005 में 10% लोग गरीब थे और जब 2015 आई तो उसमें मात्र 4% लोग गरीब बचे थे। अब दोस्तों एक कंट्री है जिसका नाम है चाइना, इसके अंदर Poverty रिडक्शन बहुत ही रैपिडली हुआ है। 1981 में चाइना के अंदर 88.3% लोग गरीब थे और 2008 आते आते ये आंकड़ा घटकर हो गया 14.7% और जब 2015 आई तो मात्र 0.7% लोग गरीब थे चाइना के अंदर। मतलब देख रहे हो कहां से कहां पहुंच गई चाइना, मतलब इतना ज्यादा Poverty रिडक्शन हुआ है चाइना के अंदर। Now the next topic is causes of poverty in India. तो दोस्तों आपको तो पता ही कि हमारी कंट्री पहले अंग्रेजों की गुलाम थी और उनकी बुरी बुरी पॉलिसीज की वजह से हमारी कंट्री का इकोनॉमिकल डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो पाया। सेकंड रीजन है unequal distribution of resources and land. मतलब हमारी इंडिया में क्या होता है कि कुछ लोगों के पास भर भर के जमीन होती है और कुछ लोगों के पास तो कुछ भी नहीं होता है, जिससे क्या होता है कि जो अमीर लोग होते हैं वो और अमीर होते जाते हैं और जो गरीब होते हैं वो और गरीब होते जाते हैं। थर्ड रीजन है कि हमारी कंट्री के अंदर कई सारी पॉलिसीज आई पर वो अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं हो पाई। फोर्थ रीजन है हमारी कंट्री के अंदर पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है लेकिन लोगों को उस हिसाब से जॉब अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल पा रही, जिससे अनएम्प्लॉयमेंट काफी इंक्रीज हो रहा है। फिफ्थ रीजन है कि जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं वो बिग फार्मर्स से लोन ले लेते हैं फिर उसे चुका नहीं पाते हैं। तो दोस्तों ये कुछ मेजर रीजंस हैं जिनकी वजह से हमारी कंट्री के अंदर Poverty आई। अब दोस्तों हमारे चैप्टर का लास्ट टॉपिक आता है जो कि है Anti Poverty मेजर। मतलब हमारी गवर्नमेंट कौन-कौन सी स्ट्रेटजीज पर काम कर रही है Poverty को हटाने के लिए। तो फर्स्ट स्ट्रेटजी है प्रमोशन ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ। अब यार आप खुद ही सोचो, अगर हमारी कंट्री की इकोनॉमिकल ग्रोथ होगी और अगर रोजगार मिलेगा तो लोगों के पास पैसा आएगा, और अगर लोगों के पास पैसा आएगा तो वे अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन देंगे, उन पर अच्छा इन्वेस्टमेंट करेंगे, तो हमारे देश की गरीबी तो ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगी। दूसरी चीज, गवर्नमेंट क्या कर रही है, कई सारे Anti Poverty प्रोग्राम चला रही है, जिसमें से पहला है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act यानी कि मनरेगा, जो कि 2005 में स्टार्ट किया गया था। इस एक्ट के अकॉर्डिंग लोगों को 100 डेज का एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराया जाएगा गवर्नमेंट के द्वारा। मतलब गवर्नमेंट ऐसा वादा करती है कि हम तुमको 100 डेज का एम्प्लॉयमेंट देंगे ही देंगे पूरे साल के अंदर। इसमें 1/3 सीट्स महिलाओं के लिए रिजर्व्ड है। सेकंड है प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना, जो कि 1993 में स्टार्ट की गई थी। इस योजना के तहत गवर्नमेंट हेल्प करेगी गांव के पढ़े लिखे लोगों की, जिससे भी अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सके। थर्ड है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, जो कि 1999 में स्टार्ट की गई थी। इस योजना का एम था कि जो लोग Poverty line से नीचे आते हैं उन्हें ऊपर लाया जाए by giving subsidy and cheap loan. तो दोस्तों हमारी गवर्नमेंट है वो काफी ज्यादा प्रयास कर रही है Poverty को खत्म कराने के लिए। और एक बात तो हम सभी लोग जानते ही हैं कि Poverty हमारे लिए और हमारे देश के लिए, इनफैक्ट पूरे वर्ल्ड के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है, और इतने बड़े चैलेंज को खत्म होने में टाइम तो लगेगा ही।
बट मैं तो यही चाहूँगा कि Poverty जल्दी से जल्दी खत्म हो जाए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो और चाहो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो ऐसी class 9 की और भी वीडियोस देखने के लिए। Thanks for watching, take care, bye bye.